नमस्कार दोस्तों, Auto Tech Vidya Guru YouTube channel में आपका स्वागत है। सबसे पहले मैं दोस्तों उन स्टूडेंटों का आभार व्यक्त करना चाहता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं जो स्टूडेंट हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से जुड़े हुए हैं एवं जो स्टूडेंट हमारे चैनल पर नए होंगे उन सभी स्टूडेंटों का मैं अपने channel Auto Tech Vidya Guru YouTube channel में स्वागत और दिल से अभिनंदन करता हूं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को एक सूचना देना चाहता हूं कि हमने अपने यूट्यूब चैनल का नाम चेंज कर दिया है। जैसा कि आप लोग दोस्तों जानते होंगे कि अभी जो हमारा चैनल का नाम था वो ऑटोटेक के नाम से था, अब हमने अपने यूट्यूब चैनल का नाम चेंज कर दिया है। तो दोस्तों मैं अब आप लोगों को बता देता हूं कि पहले मेरे चैनल का नाम क्या था, अब मेरे चैनल का नाम क्या हो गया है। पहले हमारे चैनल का नाम ऑटोटेक था, अब हमने अपने चैनल का नाम बदल करके Auto Tech Vidya Guru रख दिया है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। पहले वाला नाम ये था ऑटोटेक के नाम से, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो दोस्तों अब हम अपने यूट्यूब चैनल का नाम बदल करके ये रख दिया है, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, Auto Tech Vidya Guru के नाम से है। तो दोस्तों जिस प्रकार अभी आप लोगों का हमें प्यार और सपोर्ट मिल रहा है, आगे भी इसी प्रकार अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा ताकि मैं सभी स्टूडेंटों का हेल्प कर सकूं। धन्यवाद। तो दोस्तों अब आइए चलते हैं सीधे टॉपिक पर, जो कि इंजन से संबंधित टॉप टेन प्रश्नों को देखने वाले हैं। तो पहला प्रश्न है दोस्तों, पिस्टन की ऊपर से नीचे तक की चाल या नीचे से ऊपर तक की चाल को क्या कहते हैं? तो उसका सही आंसर है दोस्तों स्ट्रोक कहते हैं। तो दोस्तों हमने इसके पिछले वीडियो में टीडीसी, बीडीसी, स्ट्रोक और बोर को समझाया था। आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जा करके उन वीडियोज को देख सकते हैं। वैसे तो आप लोग जानते हैं दोस्तों, जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की ओर आता है या कि बीडीसी से टीडीसी की ओर जाता है उसे स्ट्रोक कहते हैं। ठीक है, दूसरा प्रश्न देखते हैं, कितने स्ट्रोक में क्रैंक शाफ्ट एक चक्कर पूरा करता है? तो इस प्रश्न का कहने का मतलब है दोस्तों कि पिस्टन कितने बार ऊपर नीचे अप डाउन करता है तो क्रैंक शाफ्ट एक चक्कर पूरा लगाता है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों दो स्ट्रोक, यानी कि जब पिस्टन एक बार नीचे आता है तब क्रैंक शाफ्ट आधा चक्कर लगाता है और जब दूसरी बार पिस्टन ऊपर जाता है तब क्रैंक शाफ्ट आधा चक्कर लगाता है।
तो इन दो स्ट्रोक को पूरा करके क्रैंकशाफ्ट एक चक्कर लगा लेता है। तीसरा प्रश्न है, क्रैंकशाफ्ट को दो चक्कर लगाने के लिए कितने स्ट्रोकों की ज़रूरत पड़ती है? प्रश्न बिल्कुल दूसरा और तीसरा लगभग सेम है, बस इस प्रश्न में पूछ रहा दोस्तों कितने स्ट्रोक में क्रैंकशाफ्ट एक चक्कर पूरा लगाता है, और यहाँ पूछ रहा है, तीसरे प्रश्न में पूछ रहा है क्रैंकशाफ्ट को दो चक्कर लगाने में कितने स्ट्रोकों की ज़रूरत पड़ती है। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं जब क्रैंकशाफ्ट एक चक्कर पूरा करता है तो तब दो स्ट्रोकों की ज़रूरत पड़ी थी, और यहाँ दोस्तों दो चक्कर लगाने के लिए चार स्ट्रोक की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा चार स्ट्रोक। चौथा प्रश्न है, सिलेंडर हेड के अंदर कितने वाल्व फिट किए जाते हैं? या कि यही प्रश्न बन सकता है दोस्तों कि सिलेंडर हेड के अंदर कितने प्रकार के वाल्व प्रयोग किए जाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों इनलेट वाल्व एवं एग्जॉस्ट वाल्व। तो दोस्तों मैं थोड़ा सा इनलेट वाल्व एवं एग्जॉस्ट वाल्व के बारे में बता देता हूं। तो इनलेट वाल्व क्या होता है दोस्तों? तो इनलेट वाल्व सक्शन स्ट्रोक के दौरान खुलता है, जिससे बाहरी वातावरण का शुद्ध हवा सिलेंडर के अंदर प्रवेश करता है। ठीक है, अब एग्जॉस्ट वाल्व बता देता हूँ। एग्जॉस्ट वाल्व का प्रयोग पावर स्ट्रोक के बाद सिलेंडर के अंदर जो धुआं होता है उसको निकालने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। आगे हम इनके बारे में विस्तार रूप से चर्चा करेंगे। पांचवा प्रश्न है, सिलेंडर हेड में इनलेट वाल्व एवं एग्जॉस्ट वाल्व जहां पर खुलते एवं बंद होते हैं उस जगह को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों वाल्व सीट बोलते हैं, यानी कि जहां पर इनलेट वाल्व एवं एग्जॉस्ट वाल्व पॉपअप करते हैं, उठते बैठते हैं, उस जगह को वाल्व सीट कहते हैं। तो छठवां प्रश्न है, इनलेट वाल्व के द्वारा इंजन के अंदर क्या प्रवेश कराया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा हवा एवं पेट्रोल का मिश्रण, अगर ये पेट्रोल इंजन है तब, और अगर इंजन डीजल इंजन है तब इनलेट वाल्व के द्वारा सिलेंडर के अंदर शुद्ध हवा प्रवेश करता है। क्योंकि दोस्तों इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व चाहे वो पेट्रोल इंजन हो और चाहे डीजल इंजन हो, दोनों में लगाया जाता है। सातवां प्रश्न है, जब पिस्टन सिलेंडर के अंदर नीचे तरफ चलता है उसे क्या कहते हैं? तो जब पिस्टन सिलेंडर के अंदर नीचे की तरफ चलता है उस पोजीशन को बोलते हैं डाउनवर्ड स्ट्रोक। यानी कि जब पिस्टन सिलेंडर के अंदर नीचे की तरफ चलता है तब उसे टेक्निकल भाषा में बोलते हैं डाउनवर्ड स्ट्रोक।
आठवां प्रश्न है, हवा एवं पेट्रोल को सही मात्रा में मिलाने का कार्य कौन करता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों कार्बोरेटर करता है, यानी कि हवा एवं पेट्रोल को सही मात्रा में मिलाने का कार्य कार्बोरेटर करता है, जो कि पेट्रोल इंजन में प्रयोग किया जाता है, ये डीजल इंजन में प्रयोग नहीं किया जाता है। नौवां प्रश्न है, हवा एवं पेट्रोल के मिश्रण को जब सिलेंडर के अंदर जलाया जाता है तब उसे क्या कहते हैं? तो उस स्थिति को बोलते हैं कंबशन, यानी कि हिंदी में बोलते हैं दहन। और यही क्रिया डीजल इंजन में भी होता है, जिसे क्या बोलते हैं? कंबशन, या हिंदी में बोलते हैं दहन। दसवां और लास्ट प्रश्न है, पिस्टन के ऊपर उपस्थित गैसेज को दबाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर है दोस्तों कंप्रेशन स्ट्रोक कहते हैं। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके बगल में बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।